जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप सभी को यह बताने वाले हैं कि सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेडमैन का जो रिजल्ट है वो अभी तक जारी क्यों नहीं हो रहा है, आखिर रीज़न क्या है। और साथ ही बात करेंगे Cut Off को लेकर कि आखिर आप सभी का Cut Off जो है वो कितना रह सकता है, क्योंकि अभी आपकी भर्ती का फिजिकल होना बाकी है, मेडिकल होना बाकी है, ट्रेड टेस्ट होना बाकी है, ये सारी चीज़ें भी बाकी है। सिर्फ और सिर्फ अभी इसका यहाँ पे एग्जाम हुआ है, वो भी ऑनलाइन माध्यम से। मैं आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आप सभी के कम नंबर बन रहे हैं तो भी आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि आप सभी को नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा होने वाला है। और यह बताने वाले हैं कि नॉर्मलाइजेशन में आप सभी के कितने नंबर बढ़ेंगे। मैं मानता हूं आंसर की आपने चेक किया है, आपका पचपन बन रहा है, लेकिन नॉर्मलाइजेशन के नंबर मिला के आपका यहाँ पर साठ भी हो सकता है, पैंसठ भी हो सकता है। तो कितना किसको कैसे मिलने वाला है नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को डिटेल से बताने वाला हूँ। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप सभी सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेडमैन का रिटर्न एग्जाम दे चुके हैं तो फटाफट आप सभी कमेंट बॉक्स में ये लिख दीजिएगा कि आपका रिटर्न एग्जाम कितने तारीख को था। ठीक है, तारीख आपको पता होगा कि कितने तारीख को आप सभी का रिटर्न एग्जाम था, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा तो आपको एग्जैक्ट बताऊँगा कि हाँ आपके कितने नंबर बढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा जो मिलता है वो किस प्रकार से मिलता है, मेरी बात को समझिएगा। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे एक का मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, एक को एग्जाम हुआ, दो को एग्जाम हुआ, ठीक है, तीन को एग्जाम हुआ, चार को एग्जाम हुआ, इस प्रकार से आप सभी का मान लो एग्जाम हो रहा है। ठीक है, ठीक है, एक को हुआ, दो को हुआ, तीन को हुआ, चार को हुआ। तो एक को जो एग्जाम हुआ हो सकता है ईजी आया हो, ठीक है, दो को जो एग्जाम हुआ हो सकता है ईजी आया हो, लेकिन तीन का जो एग्जाम हुआ हो सकता है बच्चों को हार्ड लगा हो। ठीक है, तो उसके बाद फिर चार को भी लगता है ईजी लगा हो। तो जो इजी है उसका तो कोई बात नहीं है, लेकिन जो हार्ड आ गए हैं उनको यहाँ पे एवरेज मिलाने के लिए, जैसे एक इसको भी होना चाहिए, एक इसको भी, एक इसको भी, एक इसको भी, तो इसको यहाँ पे एवरेज मिलाने के लिए यहाँ पे नंबर कम ज़्यादा किए जाते हैं। ठीक है, लेकिन कम करने के कोई भी चांसेस नहीं है, बढ़ सकते हैं लेकिन घटने के यहाँ पे कोई भी चांस नहीं है, क्योंकि एग्जाम जो हुआ था कम से कम अगर बात करें यहाँ पर तो सात से आठ दिन ही आप सभी का एग्जाम हुआ था, बीच में छुट्टी भी हो गई थी। ठीक है, तो टोटल अगर अप्रॉक्स बात करें यहाँ पर सात से आठ दिन एग्जाम हुआ था। एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन में नंबर तब घटता है जब आपके एग्जाम जो है वो लंबा चला हो, बात करें यहाँ पे पंद्रह दिन चला हो या फिर एक महीने आपका एग्जाम चला हो, तब आप सबका यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन में नंबर घट सकता है। बाकी नंबर आपके बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, घटने के कोई भी सवाल नहीं है। ठीक है, आंसर की में कितने नंबर बन रहे हैं आपके, एग्जाम आपका कब हुआ था, कितनी तारीख को, ये आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। ठीक है, अब हम बता दें मेरे दोस्त आप सभी को कि आप सभी को कितना फायदा मैक्सिमम हो सकता है। मैक्सिमम अगर बात करें मेरे दोस्त आप सबको यहाँ पे आठ से दस नंबर का नॉर्मलाइजेशन में फायदा हो सकता है, क्योंकि मेरे बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो कि बोल रहे थे कि पेपर हमारा हार्ड आया है, और मेरे कुछ भाई ऐसे थे जो कि बोल रहे थे पेपर ईजी आया था।
CRPF Tradesman का पेपर हार्ड कहाँ था, इजी था, ऐसे बोल रहे थे। तो इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिनका हार्ड था उनको यहाँ पे आठ से दस नंबर का फ़ायदा मिल सकता है। बाकी जिनको लगता है थोड़ा सा ही हार्ड था तो उनको यहाँ पे दो से पाँच नंबर का भी फ़ायदा मिल सकता है, ठीक है। तो इसलिए आप परेशान मत होइए, ठीक है। आप सबको यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा मिलेगा। अगर आपके नंबर कम बन रहे हैं तो भी आप सभी यहाँ पे अपने फिजिकल की तैयारी कंटिन्यू करते रहिए। और बात करें फिजिकल कब होगा, तो फिजिकल मेरे दोस्त अब आप सभी का यहाँ पे जनवरी में ही होगा, उससे पहले होने के कोई भी चांसेस नहीं है, ठीक है। अब आपके जो नेक्स्ट ईयर 2024 लग रहा है ना, 2024 में ही होगा, उसमें रीजन है उसका भी हम बता दें आप सभी को। ट्रेनिंग शेड्यूल जारी किया गया है, जो कि ट्रेनिंग आप सभी का करीब यहाँ पे अक्टूबर सितंबर के समथिंग होने वाला है, ठीक है। तो इतना जल्दी भर्ती का प्रोसेस जो है कंप्लीट नहीं करवाएंगे वो लोग, क्योंकि वो समझ रहे हैं कि जब एग्जाम, जब फिजिकल बाकी है, और यहाँ पे अगर बात करें, मैं आपको समझा रहा हूँ, ध्यान सुनिएगा, आपका फिजिकल बाकी है और बात करें आपका मेडिकल बाकी है और बात करें आपका ट्रेड टेस्ट बाकी है, यही तीन चीज़ केवल बाकी है। और साथ ही बात करें आपका डीवी भी बाकी है, ठीक है, यही बाकी है। और ये सब अगर सीआरपीएफ चाहता है तो ये सारी चीज़ें आपका एक बार में ही कंप्लीट करवा सकता है। कितना? एक बार में ही ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो सकती है। लेकिन, लेकिन आपको बताना चाहूँ, जब ट्रेनिंग आप सभी का यहाँ पे शेड्यूल जारी किया गया है, जो कि सितंबर में, कितना? सितंबर के मंथ में आप सभी का ट्रेनिंग यहाँ पे कंडक्ट करवाया जा सकता है। तो उसके अको-, अगर अकॉर्डिंग बात करें मेरे दोस्त, तो आप सभी सीआरपीएफ जो है क्या करेगा, जिस प्रकार से एससीएम में हुआ है, फिजिकल, मेडिकल, टाइपिंग, ये सब एक साथ हो रहा है, ठीक है, सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में, उसी प्रकार से CRPF Tradesman में भी होगा, ठीक है। कैसे होगा मैं आपको बता दूं, CRPF Tradesman में भी ऐसा ही होगा, फिजिकल, ट्रेड टेस्ट और मेडिकल, और ये सारी चीज़ें आपका एक ही दिन में कंडक्ट करवाया जा सकता है। और अगर मैं आपको यहाँ पे एक अगर सीरियल वाइज बात करूँ, सबसे पहले यहाँ पे भर्ती आई थी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की, सीआरपीएफ में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भर्ती फरवरी में इसका एग्जाम अप्रॉक्स हुआ था, ठीक है। तो अगर बात करें तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पहले एग्जाम हुआ तो इसका यहाँ पे पहले हो रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें CRPF Tradesman का एग्जाम लास्ट में बाद में हुआ था, तो जैसे हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का यहाँ पे टाइपिंग और पीएसटी खत्म हो जाएगा, उसके बाद सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेडमैन का यहाँ पे प्रोसेस जो है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो इसको लेकर आप बिल्कुल चिंतित ना रहिए, आप सभी यहाँ पे अपनी तैयारी को कंटिन्यू करते रहिए। बाकी अगर आपको लगता है कि हाँ हमारे नंबर कम बन रहे हैं, पता नहीं आएगा नहीं आएगा, तो मैं आप सबको कहना चाहता हूँ और सजेस्ट करना चाहता हूँ कि आप सभी यहाँ पर अपनी फिजिकल तैयारी करते रहिए, क्योंकि आप सभी को नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा मिलेगा और आप सभी को फिजिकल के लिए यहाँ पे बुलाया जा सकता है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। लेकिन अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि आखिर आपका रिजल्ट कब आएगा, फिजिकल कब होगा, तो रिजल्ट जो है मेरे दोस्त अब आपका यहाँ पे जनवरी 2024 के लास्ट वीक तक आने की संभावना है। उसमें रीजन है, उसमें भी रीजन है, मैं आपको बताना चाहूँ तो उसमें यह रीजन है कि एससीएम का खत्म होगा पहले टाइपिंग, टाइपिंग, फिजिकल और मेडिकल। जैसे एससीएम खत्म होगा उसके बाद एससीएम का रिजल्ट आएगा फाइनल, उसके बाद यहाँ पे सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेडमैन का प्रोसेस स्टार्ट किया जाएगा। क्योंकि सीआरपीएफ जो है कितना भी लेट हो जाए भर्ती को लेकर, लेकिन वो चलता है अपने सीरियल के हिसाब से, ठीक है, सीरियल वाइज ही सारा काम करता है। पहले एससीएम की भर्ती आई तो एससीएम का प्रोसेस यहाँ पे आगे बढ़ रहा है, ठीक है। उसके बाद ट्रेडमैन की भर्ती आई थी, अब जैसे एस का प्रोसेस यहाँ पे समाप्त हो जाएगा उसके बाद ही यहाँ पर ट्रेडमैन की भर्ती का प्रोसेस आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप सबको देखने को मिल रही होंगी आने वाले समय में, तो इसलिए आप परेशान मत होइए, अपनी तैयारी कंटिन्यू करते रहिए। और हाँ, मैं आपको बता दिया हूँ कि फिजिकल, मेडिकल और साथ ही ट्रेड टेस्ट और डीवी, ये सब आप सबका एक साथ में ही होगा, ठीक है। तो इसलिए आप सभी अपनी तैयारी को यहाँ पे मजबूत करते रहिए और हो सकता है आप सभी को एक ही दिन में एक बच्चे को सेंटर पर कम से कम तीन दिन रुकना पड़े, ठीक है। ये सब प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए तीन दिन हो सकता है रुकना पड़े। और करीब अगर बात करें यहाँ पर कम से कम एक महीने आप सभी का फिजिकल, मेडिकल ये सारी चीज़ें चलने वाली है, ठीक है। तो इसलिए मैं आप सबको पहले सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप सभी अपने फिजिकल तैयारी करते रहिए। चलिए मेरे दोस्त, रिजल्ट जो है आप सभी को देखने को मिल जाएगा जनवरी लास्ट में और आपका जो फिजिकल है वो फरवरी में यहाँ पे स्टार्ट हो सकते हैं। तो इसलिए आप सभी अपनी तैयारी कंटिन्यू करते रहिए। आप किस स्टेट के लिए फॉर्म को अप्लाई किए थे ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और आपका जो Cut Off बनेगा, मैं आपका बात करूं आपका जो रिजल्ट बनेगा किस बेस पे, रिजल्ट पहले यहाँ पे बात करें वैकेंसी जो है स्टेट वाइज बांट दी गई, जैसे यूपी की वैकेंसी अलग है, एमपी की वैकेंसी अलग है, बिहार की वैकेंसी अलग है। उसी प्रकार से बात करें यहाँ पर तो राजस्थान की वैकेंसी अलग है, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर बात करें तो यहाँ पर यूपी में जैसे मान लेते हैं यूपी में काफ़ी सारे ट्रेडें निकल के आई हुई थी, एमपी में भी काफ़ी सारे ट्रेड निकल के आई हुई थी, बिहार में भी काफ़ी सारे ट्रेड निकल के आई हुई थी, राजस्थान में भी काफ़ी सारे ट्रेड निकल के आई हुई थी, जैसे कुक हो गया, सफाई कर्मचारी हो गया, इस प्रकार जैसे आई थी वैकेंसी। तो इस इसमें जैसे हमारा कुक हो गया, कुक में भी S C S T O B C E W S था, ठीक है। उसी प्रकार से सब में ऐसे ऐसा था। तो इस प्रकार से ही आपकी Cut Off यहाँ पे बनाई जाएगी। मतलब बात करें तो स्टेट वाइज, स्टेट में भी, ट्रेड वाइज, ट्रेड में भी, कैटेगरी वाइज, इस हिसाब से आप सबकी यहाँ पे Cut Off बन के आएगी, ठीक है। बाकी रिजल्ट आप सबका तैयार है, लेकिन अभी जारी नहीं होगा। उसमें रीजन है, रीजन यही है कि जब यहाँ पे एस सी एम का प्रोसेस समाप्त हो जाएगा उसके बाद ही यहाँ पे CRPF tradesman का रिजल्ट जारी होगा और जस्ट उसी के पंद्रह दिन बाद यहाँ पे आप सभी का फिजिकल भी स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक। ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई। चलिए मेरे दोस्त, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना और आपको अगर लगता है कि हाँ इन्फॉर्मेशन जेन्युइन तरीके से दी जाती है तभी आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।